हलो फ्रेंड्स विल्कम बाइक तो माइन वीडियो आपका हमारे चैनल यह जी ब्लॉग में स्वागत है तो मैं डीजे वीजे तो दोस्तों आज का हमारा वीडियो इस टॉपिक पर पूचा था कि जो है हमें अहुजा का कौन सा यूनिट खरीदना चाहिए और उसका सांदार और काफी लांग लाइफ तक चले और हमें इसका 2024 में निव प्राइज लिस्ट क्या है तो दोस्तों हम आज इसी के बारे जानकारी करेंगे कि मेरे जो भी भाई हैं जो हमें खरीदना चाहेते हैं सोच रहे कि हम कोई एक खरीद लें तो उनको जानकाई नहीं कापी कंफ्यूज रहते हैं कि हमें कौन सा खरीदना चाहिए हमें ओम वाला खरीदना चाहिए या LMT वाला खरीदना चाहिए तो दोस्तों मैं आज पर बता दूं कि हमाई लिए जो है कौन सा बेस्ट रहेगा आहुजा का जो है इसमें जो है चार पांच मॉडल आते हैं उनमें ज 35 model number इसका और इसका power जो है दोस्तो 25 watt का होता है 35 watt इसका आर्मेस है और इसका max power जो है 35 watt है यह इसका इपिडेंच 16 ohm का होता है और इसका net weight 1 kg 400 g होता है और इसका प्रोक्स प्राइज जो है में 1,012 रुपए परता है इसी इस इसी इस लिष्ट में जो दूसरा unit आता है इसका model नंबर है एक यो 40 यह 40 वाट का ड्राइबर यूनिट होता है और इसका पावर जो है 40 watt का होता है और जो है इसका 40 watt अर्मेस होता है साठ वाट इसका max power होता है इसका इसका इंपिडेंस 16 ओम को होता है और इसका नेट वेट एक गिलो 720 ग्राम होता है और इसका प्रोक्स प्राइस हमें दोस्तों 1250 से 1350 रुपए पड़ता है और से लिस्ट में हमारे जो तीसरे मौडर लाता है दोस्तों कि हमारा जो होता है यह लेम्टी वाला होता है यह ट्रा दो किलो 240 ग्राम होता है और अप्रेक्स प्राइज इसका जो है 1700 से 1900 पड़ता है यह कापी सांदार होता है दोस्तों और अपाइज ज्यादा तर डीजे वाले भाई सब इसी को यूज करते हैं कापी सांदार क्वालिटी को ता और लांग लाइप भी चलता है इसी लिस्ट में और यह भी कापी सांदार होता है और यह मैं जातर डीजे वाले भाई इसी को यूज करते जो कमपटीशन में डीजे बजाते हैं और यह तो जो है कमपटीशन जग में इसकी लांग लाइप और इसके वाज बहुत सांदार क्वाल्टी होती है और इसी लिस्ट में मारा पां तो आसा करता हूँ दोस्तों आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी मेरे जो भी भाई मेरे ये समान को जूज करते हैं बिलुकुन अपना किस्पीरेंस हमाई साथ सेर कर सकते हैं और मेरा वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद हम मिलते हैं इसी नेक्स वीड हुआ हुआ है